Hello everyone, welcome to Accounts Mantra. Let's make account easy and score full marks. Student, partnership firm के अंदर अभी तक जो हमने किया वो PARTNERSHIP के फीचर्स देखे, पार्टनर्स की राइट्स देखी, PARTNERSHIP डीड के बारे में हमने पढ़ा और साथ में profit and loss appropriation account हमने बनाया, उसमें जर्नल एंट्रीज भी हमने बनाई और साथ में profit and loss appropriation account भी बनाया। जब हमने ये बनाया था तब मैंने आपको बताया था कि अगर हमारे पास लॉस रहता है तो उस केस में पार्टनर्स को सैलरी, कमीशन और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं दिया जाता है। और जो क्वेश्चन हमने किया था उसमें हमारे पास एडिक्वेट प्रॉफिट था और उसमें मैंने आपको सारी डिटेल में बताया था कि किस टाइप से PARTNERSHIP डीड के रेशियो के हिसाब से हम लोग उसके अंदर इंटरेस्ट और, अ, सैलरी पार्टनर्स को कमीशन देते हैं। ठीक है, अब मैं एक एग्जांपल लेता हूं जिसके अंदर हमारे पास प्रॉफिट जो है वो अप्रोप्रिएट नहीं है, मतलब कि PARTNERSHIP डीड के अंदर जिस हिसाब से हमें कहा गया है कि हमें पार्टनर्स को ये इंटरेस्ट देना है, ये सैलरी देनी है, लेकिन हमारे पास जो नेट प्रॉफिट है वो हमारे पास इतना प्रॉफिट नहीं आया कि हम लोग उसको पूरा का पूरा amount, uh, as per PARTNERSHIP deed partners को दे सके। तो उस केस में हम लोग क्या करते हैं, चलिए ये एग्जांपल लेते हैं। Ajay and Vijay are partners sharing profit in the ratio of three is to two. Ajay is a not working partner and contribute rupees 20 lakh to at as his capital. Vijay is a working partner of the firm. The partnership deed provide for interest on capital at the rate of 8% and salary to every working partners at the rate of rupees 8,000 per month. Profit between before providing for interest on capital and partner salary for the year 31st March 2020 was rupees 80,000. Show the distribution of profit. That means हमारे पास क्या दे रखा है, हमारे पास दे रखा है अजय और विजय, ये दो पार्टनर्स हैं। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या है हमारा, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जो हमारा रेशियो है ये प्रॉफिट का वो है three is to two. Capital कितना है हमारा, कैपिटल हमारा अजय का रुपीज ट्वेंटी लाख, विजय का कोई पार्टनर कंट्रीब्यूशन नहीं है। सैलरी टू पार्टनर्स कितनी दे रखी है, सैलरी टू पार्टनर्स जो दे रखी है, अजय को कोई सैलरी नहीं देनी है, विजय को सैलरी देनी है रुपीज एट थाउजेंड पर मंथ। ठीक है स्टूडेंट, और हमें इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना दे रखा है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ये दे रखा है एट परसेंट पर एनम। अब मैं इंटरेस्ट की कैलकुलेशन करता हूं तो इंटरेस्ट तो इंटरेस्ट की हमारी कैलकुलेशन क्या आएगी? इंटरेस्ट की कैलकुलेशन आएगी हमारी twenty twenty lakh into eight percent for one year, कितना अमाउंट आ जाएगा? Rupees one lakh sixty thousand rupees. ठीक है स्टूडेंट, और सैलरी हमारे पास कितनी आ जाती है? सैलरी जो हमारे पास आ जाती है, यहां नील है, यहां इंटरेस्ट नील था, सैलरी आ जाती है rupees ninety six thousand rupees. तो यहां हमें कितना पैसा देना है? यहां हमें देना है one lakh sixty thousand rupees जो अप्रोप्रिएशन अकाउंट के हिसाब से है, और यहां है नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज। पर हमारे पास प्रॉफिट कितना है? हमारे पास जो प्रॉफिट है इन्होंने दे रखा है, प्रॉफिट कितना दे रखा है हमारे पास? प्रॉफिट दे रखा है, प्रॉफिट हमारे पास दे रखा है rupees eighty thousand, eighty thousand rupees का हमें प्रॉफिट देना दे रखा है। तो क्या एट्टी थाउजेंड रुपीज से हम लोग वन लाख सिक्सटी थाउजेंड और नाइन्टी सिक्स थाउजेंड के पेमेंट कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं इसके अंदर, हम लोग इस केस के अंदर जितना अमाउंट हमें पार्टनर्स को पे करना है उसके रेशो के अंदर हम लोग, उसके रेशो में अंदर हम लोग ये वन लाख सिक्सटी थाउजेंड और नाइन्टी सिक्स थाउजेंड जो है इस रेशो के अंदर हम लोग इस एटी थाउजेंड को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो हमारे पास क्या आ जाएगा? हमारे पास अमाउंट जो आ जाएगा, हम लोग पेमेंट टू पार्टनर्स हमारी कितनी रहेगी? पेमेंट टू पार्टनर्स कितनी रहेगी? वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। इस रेशियो के अंदर डिवाइड करें तो कैसे रेशियो में डिवाइड करते हैं हम लोग? क्या करते हैं, इन दोनों का टोटल कर लेते हैं। इन दोनों का टोटल कितना है? Rupees two lakh fifty six thousand. ये, ये हमारा two lakh fifty six thousand का टोटल है। तो हमारे पास यहाँ पे कितना है? One lakh sixty thousand divided by two lakh fifty six thousand और एट्टी थाउजेंड रुपीज हमने करने हैं। तो इसको हम लोग जब करते हैं तो हमारे पास है ना क्या सोल्यूशन आ जाता है, हमारे पास है ना ये सोल्यूशन आ जाता है। ये एट पे जाएगा तो यहाँ टेन हो जाएगा, यहाँ एट पे जाएगा three and two thirty two, यहाँ फिर एट के ऊपर जाएगा और टू के ऊपर जाएगा तो यहाँ फाइव हो जाएगा और यहाँ कितना आ जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन ये ऊपर जाना चला जाएगा तो यहाँ पे हमारे पास टेन थाउजेंड हो जाएगा और ये टेन थाउजेंड इंटू फाइव ये हमारे पास आ जाता है rupees fifty thousand. Similarly salary को प्रपोर्शन में हम लोग रिड्यूस करते हैं तो कितना हो जाएगा ninety six thousand divided by two lakh fifty six thousand into eighty thousand rupees. उसी टाइप से हम लोग इसको उसी टाइप से हम लोग इसको कम करते हैं तो हमारे पास कितना रह जाता है, कम करते हैं तो हमारे पास ये कितना रह जाएगा, ये रह जाएगा रुपीज थर्टी थाउजेंड रुपीज। तो इसका मतलब जो हमें पे करना है वो इंटरेस्ट पे करना है अजय को फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का और सैलरी पे करनी है विजय को थर्टी थाउजेंड रुपीज की। ठीक है, ये प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में नहीं है, ये उस रेशियो में है जिस रेशियो के अंदर हमें पहले इंटरेस्ट और सैलरी जो है पार्टनर्स को देनी है एज पर एग्रीड टर्म्स। तो हमारी जब अब partnership profit and loss appropriation account बनता है तो profit and loss appropriation account हम लोग बनाएंगे तो कैसे करते हैं हम लोग, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे नेट प्रॉफिट से ट्रांसफर करते हैं by net profit account, by net profit हम लोग यहाँ नेट प्रॉफिट से लेते हैं तो कितना अमाउंट आ रखा था हमारे पास, एट्टी थाउजेंड रुपीज का। अब यहाँ पे हमारे पास क्या आना है, टू, हमारे पास क्या आ जाना है, to Ajay capital account interest कितना है, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, और क्या आना है, टू विजय कैपिटल अकाउंट, क्या है ये, सैलरी, कितना अमाउंट है, थर्टी थाउजेंड रुपीज, और ये टोटल हमारा कितना हो गया, एट्टी थाउजेंड रुपीज, जो हमने एट्टी थाउजेंड रुपीज डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो स्टूडेंट ये हमने ध्यान रखना है, जब हमारे पास प्रॉफिट एडुकेट नहीं है तो उस केस के अंदर जिस रेशियो के अंदर हमारे पास हमने अमाउंट पार्टनर्स को पे करना है, कमीशन का, इंटरेस्ट का, सैलरी का, उस रेशियो के अंदर हम लोग नेट प्रॉफिट को जो हमारे पास आ रखा है उसको हम लोग उस रेशियो के अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। स्टूडेंट अब हम एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट के ऊपर चलते हैं जो कि है Partners Capital Account। अभी तक हमने देखा profit and loss appropriation account के अंदर जो बैलेंस होता है, सैलरी का हो, कमीशन का हो, और भी कोई बैलेंस होते हैं तो वो हम लोग Partners Capital Account के अंदर ट्रांसफर कर लेते हैं। तो ये Partners Capital Account किस तरह के होते हैं और ये अमाउंट कैसे ट्रांसफर करते हैं हम लोग, ये अब हम लोग जानते हैं। स्टूडेंट Partners Capital Account जो है वो दो तरह के होते हैं। एक जो Partners Capital Account है, एक है हमारा फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट और दूसरा है हमारा फ्लक्चुएटिंग कैपिटल अकाउंट।
तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है? इन दोनों में डिफरेंस क्या है? फिक्स कैपिटल अकाउंट के अंदर हम लोग दो अकाउंट बनाते हैं, एक तो पार्टनर्स का फिक्स कैपिटल का और दूसरा जो हम बनाते हैं वो हम बनाते हैं पार्टनर्स का करंट अकाउंट। जैसे कि नाम सजेस्ट कर रहा है, फिक्स कैपिटल अकाउंट के अंदर हमारे फिक्स कैपिटल अकाउंट के अंदर जो हमारा कैपिटल कंट्रीब्यूशन रहता है वो फिक्स हो जाता है। उसके बाद अगर हम लोग कुछ कैपिटल इंट्रोड्यूस करते हैं तो वो उसको इंक्रीज करता है, या कोई कैपिटल विड्रॉ करते हैं तो वो उसको रिड्यूस करता है। लेकिन करंट अकाउंट के अंदर जितनी भी हमारी current day to day transactions partners के कैपिटल से रिलेटेड होती हैं वो करंट अकाउंट के अंदर आ जाती हैं और उनको हम लोग रिकॉर्ड करके बैलेंस जरा निकाल लेते हैं। और दूसरी साइड पे फ्लक्चुएटिंग कैपिटल अकाउंट जो है हमारा, इसके अंदर हम लोग सारी की सारी जो कैपिटल इंट्रोड्यूस किया गया वो भी, और जो ड्राइंग हुई है या सैलरी जना ट्रांसफर हुई है, कमीशन ट्रांसफर हुई है, वो सब हमारी इसके अंदर आ जाती हैं। अब मैं आपको फॉर्मेट बना के बताता हूं कि फिक्स कैपिटल अकाउंट में क्या आता है और फ्लक्चुएटिंग कैपिटल अकाउंट में क्या आता है। तो स्टूडेंट, फिक्स कैपिटल अकाउंट के अंदर हमारे ये इस तरह से दो अकाउंट बन जाते हैं, एक Partners Capital Account और दूसरा पार्टनर्स करंट अकाउंट। जो Partners Capital Account होता है वो एक तरह से फिक्स रहता है और ध्यान रखिएगा उसके अंदर हमारे पास ओपनिंग बैलेंस जो होता है वो हमेशा क्रेडिट का होता है, जो पार्टनर से कैपिटल इंट्रोड्यूस किया होता है। तो हमारी शुरुआत क्या होती है, बाई बैलेंस ब्रॉट डाउन। ये ओपनिंग बैलेंस है जो हमारा लास्ट ईयर से ट्रांसफर हुआ है या हमने स्टार्टिंग के अंदर जो कैपिटल इंट्रोड्यूस किया था उसके हिसाब से आ जाता है। और अगर हम लोग कोई कैपिटल और इंट्रोड्यूस करते हैं तो वो इसके अंदर ऐड कर देते हैं बाई कैश, या बैंक से हम लोग कोई पेमेंट करके कैपिटल इंट्रोड्यूस करते हैं तो बाई कैश और बैंक, बैंक अकाउंट डेबिटेड ये, और यहाँ पे हमारे पास आ जाता है कैपिटल इंट्रोड्यूस। अगर हम लोग कोई फ्रेश कैपिटल इंट्रोड्यूस कर दे देते हैं, यूज या एडेड या ऐड करते हैं हम लोग अपने ओरिजिनल कैपिटल के अंदर, तो वो अमाउंट हमारा यहाँ पे आ जाता है। और डेबिट साइड में हमारा पास क्या आ जाता है, डेबिट साइड में हमारे पास आ जाता है, ये डेबिट है, ये क्रेडिट, ये क्रेडिट, ये डेबिट। इस साइड में हमारे पास क्या आ जाता है, अगर हम लोग कोई पैसा कैपिटल से विड्रॉ करते हैं मतलब कि ये क्या है, ड्राइंग अगेंस्ट कैपिटल हमारी कोई रहती है तो हम लोग वो यहाँ पे ड्राइंग अगेंस्ट कैपिटल, तो हम लोग वो यहाँ डेबिट साइड में अमाउंट ले लेते हैं और बाद में इन फिगर्स को बैलेंस आउट कर देते हैं और उसको कैरिड ओवर कर देते हैं, बैलेंस कैरिड डाउन। जो बैलेंस हमारा बचता है उसको हम लोग आगे कैरिड ओवर कर लेते हैं। तो ये तो हमारा रहता है फिक्स कैपिटल अकाउंट का। तो इसमें क्या चीज रहती है, इसका जो बैलेंस होता है वो हमेशा क्रेडिट में रहता है और कोई कैपिटल इंट्रोड्यूस किया जाता है तो वो उसको इंक्रीज कर देता है, कोई कैपिटल विड्रॉ किया जाता है तो वो उसको डिक्रीज कर देता है, जो बैलेंस रह जाता है वो हम लोग यहाँ पे कर लेते हैं। और दूसरा हमारा अकाउंट जो बनता है पार्टनर्स करंट अकाउंट, वो हम शुरू करते हैं by balance brought down in case of credit balance. Credit balance होता है तो ये अमाउंट यहाँ से शुरू हो जाता है और अदरवाइज अगर हमारे पास डेबिट बैलेंस है तो हम लोग यहाँ बैलेंस ब्रॉट डाउन करते हैं बाई बैलेंस ब्रॉट डाउन। तो इसका मतलब करंट अकाउंट के अंदर हमारे पास बहुत ही दोनों तरह के बैलेंस क्रेडिट और डेबिट हमारे पास बैलेंस रह देते हैं in case of debit balance. Student जितने भी सैलरी कमीशन आ जाती हैं वो सब हम लोग यहाँ ऐड कर देते हैं बाई पार्टनर सैलरी अकाउंट। जो सैलरी आई है वो हम लोग यहाँ ऐड कर लेते हैं by commission, by commission to partner account, by interest on capital account. जो कैपिटल अकाउंट के अंदर हमें इंटरेस्ट मिलता है वो भी हम लोग करंट अकाउंट के अंदर ऐड करते हैं। और लास्ट में अगर हमारे पास profit and loss appropriation account के अंदर बैलेंस बचता है प्रॉफिट का तो वो भी यहाँ ऐड हो जाता है by profit and loss appropriation account. इसका जो प्रॉफिट होता है वो भी यहाँ आ जाता है। सिमिलरली हम लोग जो ना यहाँ पे डेबिट साइड में क्या लेते हैं, हम डेबिट साइड में ले लेते हैं टू पार्टनर्स ड्राइंग अकाउंट।
एक ड्राइंग हमने ऊपर ली थी, वो थी ड्राइंग अगेंस्ट कैपिटल, ये है drawing against profit, drawing against profit. दूसरा interest on drawing account, interest on drawing, ये अमाउंट भी हम लोग यहाँ पे रहते लिखते हैं। उसके बाद जो बैलेंस हमारे पास रह जाता है वो हम लोग बैलेंस को कैरी डाउन ले लेते हैं, उस बैलेंस को हम लोग आगे फॉरवर्ड कर लेते हैं। या एक चीज और है, अगर कोई हमारे पास मान लीजिए हमने यहाँ रखा था प्रॉफिट का, अगर हमारे पास लॉस रहता है तो ये लॉस भी हम लोग profit and loss appropriation account से यहाँ लिख लेते हैं, profit and loss appropriation account loss. मैंने बताया था प्रॉफिट को हम लोग यहाँ लेते हैं, लॉस को हम लोग यहाँ ट्रांसफर करते हैं, और उसके बाद जो बैलेंस रह जाता है वो हम लोग यहाँ पे टू बैलेंस कैरी डाउन, उस बैलेंस को हम लोग यहाँ ले लेते हैं। अगर डेबिट है, अगर क्रेडिट बैलेंस रहता है वो, या फिर यहाँ पे बाय बैलेंस कैरी डाउन, हम इस बैलेंस को नेक्स्ट ईयर के लिए आगे इस टाइप से फ्लक्चुएट कर लेते हैं। तो ये फिक्स कैपिटल अकाउंट के अंदर हमारे दो अकाउंट बन गए, कैपिटल अकाउंट और दूसरा करंट अकाउंट। ठीक है स्टूडेंट, अब हम लोग देखते हैं फ्लक्चुएटिंग अकाउंट के बारे में। फ्लक्चुएटिंग अकाउंट के अंदर क्या रहता है हमारा? फ्लक्चुएटिंग अकाउंट के अंदर ध्यान रखिएगा, फ्लक्चुएटिंग अकाउंट भी हम लोग शुरू कहां से करते हैं? बाई बैलेंस ब्रॉट डाउन। ये नोट कीजिएगा, फ्लक्चुएटिंग अकाउंट के अंदर जहां मैंने बताया था आपको कि फिक्स कैपिटल अकाउंट के अंदर कैपिटल अकाउंट हमेशा जो ऊपर वाला पार्ट बताया था उसके अंदर हमेशा क्रेडिट के अंदर होता है। यहां पे हमारा ये जो अमाउंट है वो डेबिट और क्रेडिट दोनों में हो सकता है। स्टूडेंट, मैंने ये दो पार्टनर्स के हिसाब से टेबुलर फॉर्म के अंदर बनाया है फ्लक्चुएटिंग अकाउंट। अगर पार्टनर्स ज्यादा होते हैं, हम लोग इस टाइप से भी बना सकते हैं। अगर पार्टनर्स ज्यादा होते हैं तो हम लोग हर पार्टनर्स का अलग-अलग अकाउंट भी बना सकते हैं। By balance brought down in case of credit balance to balance Brought down in case of debit balance. Student, fluctuating account के अंदर हम सारी के सारी ट्रांजैक्शंस, वेदर वो कैपिटल, वेदर, वेदर वो कैपिटल इंट्रोड्यूस, इंट्रोड्यूस से रिलेटेड हो, कैपिटल विड्रॉ से रिलेटेड हो, या फिर हमारे profit and loss appropriation account के हिसाब से सैलरी की, कमीशन की हो, सारी की सारी एंट्रियां हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं। मैं आपको बताता हूँ। जैसे by cash bank account, that is capital introduce used और एडेड, जो नया एडिशन है कैपिटल का वो भी हम लोग इसी अकाउंट के अंदर लेते हैं। वहां हमने दिखाया था कि वो फिक्स अकाउंट के अंदर रहता है। बाई पार्टनर सैलरी अकाउंट, जो पार्टनर की सैलरी है वो भी अमाउंट पे ट्रांसफर हो जाती है। By commission to partner account, by interest on capital account, और profit and loss appropriation account, जो प्रॉफिट का अमाउंट रह जाता है वो भी हम लोग इसी फ्लक्चुएटिंग अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर देते हैं। और डेबिट साइड में हम लोग यहां क्या लेते हैं, to cash bank account, that is drawing against, हमने लिखा था पहले, अब ड्राइंग अगेंस्ट कैपिटल, तो ड्राइंग अगेंस्ट कैपिटल भी इसी एक ही अकाउंट के अंदर आ जाता है, जबकि हमने वहां दो अकाउंट के अंदर बनाया था फिक्स कैपिटल वाले मेथड के अंदर। To, to drawing of partners account, ये ड्राइंग अगेंस्ट, वो ड्राइंग अगेंस्ट कैपिटल थी, ये ड्राइंग अगेंस्ट प्रॉफिट है। To interest on drawing account, अगर ड्राइंग अकाउंट के ऊपर कोई इंटरेस्ट चार्ज किया जाता है तो वो अमाउंट भी यहाँ आ जाता है। उसके बाद to profit and loss appropriation account, दूसरी साइड में हमने प्रॉफिट लिया था, प्रॉफिट लिया था, प्रॉफिट यहाँ ट्रांसफर करते हैं और जो लॉस अमाउंट है वो हम लोग यहाँ करते हैं क्योंकि ये Partners के कैपिटल को रिड्यूस कर देता है। और लास्ट में हम लोग बैलेंस निकाल लेते हैं जो नेक्स्ट ईयर के अंदर हम लोग कैरिड ओवर करते हैं। To balance carried down by balance carried down. तो स्टूडेंट इस टाइप से हमारे Partners Capital Account बनते हैं। और मैंने बता दिया आपको कि एक फिक्स कैपिटल अकाउंट का मेथड होता है और दूसरा जो हमारा होता है फ्लक्चुएटिंग कैपिटल अकाउंट का मेथड, वो मैंने फिक्स का बताया था, ये है फ्लक्चुएटिंग कैपिटल अकाउंट जिसके अंदर हम लोग सारी की सारी ट्रांजैक्शंस वेदर कैपिटल इंट्रोड्यूस के हिसाब से लिए हों या जो करंट अकाउंट की ट्रांजैक्शंस है वो सारी की सारी एक ही अकाउंट के अंदर आ जाती हैं। तो स्टूडेंट इसके बाद हम लोग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अकाउंट को देखेंगे कि वो कैसे कैलकुलेट किया जाता है इन डिफरेंट अकाउंट्स के अंदर। स्टूडेंट अगर आपके कोई कमेंट्स हैं या आप कोई और इंफॉर्मेशन वैसे चाहते हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में इधर लिख के मेरे को बता दें। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। Thank you very much.